Hello students, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको class 12 सब्जेक्ट अकाउंटेंसी का जो हमारा चैप्टर चल रहा है accountingforsharecapital, उसका क्वेश्चन नंबर 13 कराने जा रहा हूँ from the book of T S Grewal. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसकी स्टेटमेंट से। Authorised capital of Suhani Limited is rupees 45 lakh divided into 30,000 shares of rupees 150 each. Out of these shares, company issued 15,000 shares of rupees 150 each at a premium of rupees 10 per share. The amount was payable as follows: rupees 50 per share on application, rupees 40 per share on allotment including premium, and rupees 30 per share on first call and balance on final call. ठीक है जी। Public applied for 14,000 share, all the money was duly received. इसका मतलब ये अंडर सब्सक्रिप्शन का केस आ गया। Prepare an extract of the balance sheet of Suhani Limited as per the Schedule 3 Part 1 of the Companies Act 2013 disclosing the share capital. तो चलिए स्टूडेंट्स हम स्टार्ट करते हैं बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट बनाना। How to show share capital है ना, prepare extract of the balance sheet कहा उसने, disclosing the share capital only. तो थर्टीन क्वेश्चन, थर्टीन क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे बैलेंस शीट। ओके जी, यहाँ क्या लिखेंगे हम, बैलेंस शीट। चलिए आ जाइए, यहाँ पे बैलेंस शीट लिख के उसका एक्सट्रैक्ट लिख देंगे ब्रैकेट में बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में क्या है, एक्सट्रैक्ट। ओके, तो यहाँ आ जाएगा particulars, note number, amount rupees, ठीक है जी, यहाँ आ जाएगा नोट्स टू accounts, ठीक है, यहाँ आ जाएगा रुपीज। तो यहाँ पे क्या आएगा, equity and liabilities, share holders funds, ठीक है जी, और यहाँ क्या आएगा, sharecapital. Sharecapital में क्या आएगा, यहाँ पे ये कर देना है। चलिए अब उसके बाद मैं यहाँ पे तो नोट टू अकाउंट आपको बनाना सिखाता हूँ, लेकिन सबसे पहले हम उसका ब्रेकअप बना ले कि एप्लीकेशन कितने की। एप्लीकेशन वो कह रहा है 50 की है, ठीक है जी, अलॉटमेंट 40 की है, इंक्लूडिंग 10 रुपये का प्रीमियम है, तो 30 जमा 10 यहाँ आ गया। फर्स्ट कॉल वो 30 की है, and balance second and final किस पे आएगी, इस पे, बिकॉज ये 150 रुपये का शेयर है, तो ये कितना बन गया, 6 5 11 4 15, ये आ गया हमारा 150 रुपया। <clears throat> तो चलिए अब हम आगे बात करते हैं कि ऑथोराइज्ड कैपिटल कितनी है। तो यहाँ पे पहले नोट नंबर 1 ये लिख दिया मैंने, ये आ जाएगा sharecapital का, उसके अंडर क्या आएगा, authorised capital. <clears throat> Authorised capital, authorised capital कितने की है, 30,000 इक्विटी शेयर्स। इक्विटी शेयर्स वैसे लिखा नहीं है क्योंकि जब नहीं भी लिखा हो तो वो शेयर, इक्विटी शेयर्स ही होते हैं, प्रेफरेंस के साथ प्रेफरेंस लिखा होता है। चलिए कोई बात नहीं, मैं भी शेयर्स ही लिख देता हूँ। At the rate of rupees 150, तो ये 45 लाख रुपया बन गया।
One two three four five, one two three four five, ठीक है जी। उसके बाद दूसरा है इशूड कैपिटल, इसी के अंडर मतलब पहले ऑथराइज्ड आ गया, फिर आ गया इशूड कैपिटल। इशूड कैपिटल कितने की उसने करी है, पंद्रह हजार की, पंद्रह हजार shares at the rate of rupees one fifty, तो ये आ जाएगा बाईस लाख पचास हजार, बाईस लाख पचास हजार। ओके जी। उसके बाद सब्सक्राइब्ड कैपिटल, ठीक है, तो उसमें आ जाएगा subscribed and fully paid, fully paid कितने आएंगे, चौदह हजार शेयर्स, ठीक है जी, at the rate of rupees पचास, क्योंकि हमें सिर्फ शो sharecapital दिखाना है, हम प्रीमियम का अमाउंट ऐड करके नहीं दिखाते, प्रीमियम अलग से सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व होता है, इसलिए यहाँ नहीं आएगा। ठीक है जी, समझ लगी ना बेटा। चलिए अब हम आगे बात करते हैं कि ये कितना बना, चौदह को पंद्रह से मल्टीप्लाई कर दो, चौदह हज़ार इंटू पंद्रह से डेढ़ सौ से मल्टीप्लाई कर दो, ये आ जाएगा इक्कीस लाख। तो आपका बैलेंस शीट का टोटल यहाँ जो, अ, आंसर में दिया है sharecapital का, वो इक्कीस लाख ही है, तो इसका मतलब हमारी वर्किंग सारी ठीक है। और ये इक्कीस लाख रुपया हमारा यहाँ ऊपर आ जाएगा, इक्कीस लाख रुपया। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये रहा आपका क्वेश्चन का आंसर। तो इजी क्वेश्चन था, कोई मुश्किल नहीं था, बहुत इजी क्वेश्चन है। आप इसको एक बार खुद करके देखिए, फिर भी कोई दिक्कत आती है तो मुझे अपनी क्वेरी कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं उसका सूटेबल रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। ओके जी, डन।